हेलो गाइस, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत बढ़िया होंगे। तो आज हम रिव्यू करेंगे Maruti Suzuki Vitara Brezza L X I का। काफ़ी लोगों के कमेंट्स आ रहे थे कि एल एक्स आई का रिव्यू कीजिए, तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए। और ये आप एल एक्स आई गाड़ी देख रहे हैं बी एस सिक्स में विटारा ब्रीज़ा, तो इसी का रिव्यू करेंगे। इसमें जो वेरिएंट आते हैं L X I, V X I, Z X I और Z X I plus, smart hybrid में भी अवेलेबल है और ए टी में भी, ऑटोमेटिक में भी अवेलेबल है ये गाड़ी। और अपग्रेडेड गाड़ी है ये, L X I base variant है। इसमें आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प दिए गए हैं, साथ में एल ई डी मिलेगी और इंडिकेटर इसके यहाँ पे दिए गए हैं, फॉग लैम्प आपको नहीं मिलेंगे। और इसमें आपको फ्रंट में क्रोम ग्रिल दी गई है, इसका मोनोग्राम क्रोम फिनिश के साथ दिया गया है इसमें। और लोअर बम्पर आपको ब्लैक ही दिए गए हैं। अपर की ग्रिलों पे आपको क्रोम मिलता है। और बात करेंगे व्हीलों की, तो इसमें आपको दो सौ पाँच साठ आर सोलह इंच के व्हील दिए गए हैं। स्टील व्हील मिलते हैं आपको इसमें, देख रहे हैं आप। एम आर एफ के टायर मिलेंगे। ये साइड प्रोफाइल देख रहे हैं आप गाड़ी की, जिसमें कि आपको डोर हैंडल आपको बॉडी कलर ही दिए गए हैं, इसमें क्लैडिंग दी गई है साइडों में। क्लैडिंग आपको पहले भी मिलती थी विटारा ब्रीज़ा में। और इसमें फ्रंट में डिस्क, रियर में ड्रम ब्रेक ही दी गई है। इसके सभी वेरिएंट में आपको फ्रंट में डिस्क, रियर में ड्रम ब्रेक ही मिलेगी। और बात करेंगे इसके डायमेंशन की, तो इसमें आपको उनतालीस सौ पचानवे एम एम की इसकी लेंथ है, विड्थ है सत्रह सौ नब्बे एम एम की और हाइट है सोलह सौ चालीस एम एम की। व्हील बेस है इसका पच्चीस सौ एम एम का। बात करेंगे सस्पेंशनों की, तो इसमें आपको front suspension MacPherson strut with coil spring type दिए गए हैं। रियर सस्पेंशन आपको टॉरिजन बीम टाइप मिलेंगे। और बात करेंगे इसके सेफ्टी फीचर्स की, तो इसमें आपको डुअल एयरबैग दिए गए हैं, A B S with E B D, engine immobiliser, central locking door दिए गए हैं, आइसोफिक्स चाइल्ड सीटें दी गई हैं इसमें, यानी आइसोफिक्स चाइल्ड सीट माउंट दिया गया है इसमें। रियर के डोरों में चाइल्ड सेफ्टी लॉक भी दिया गया है इसमें, रियर के डोरों में। बात करेंगे माइलेज की, तो इसमें आपको सत्रह के एम पी एल की माइलेज मिलती है, जो कि कंपनी क्लेम करती है। सत्रह के एम पी एल की माइलेज मिलेगी आपको इसमें। और इसमें आपको रूफ रेल नहीं दी गई है, एंटीना दिया गया है रूफ के ऊपर ही, देख रहे हैं आप। और इसमें आपको बात करेंगे इसके प्राइस की, तो इसका एक्स शोरूम प्राइस है सात लाख चौंतीस हज़ार इसका एक्स शोरूम प्राइस है। दिल्ली का प्राइस है ये सात लाख चौंतीस हज़ार। और साइडों में देखिए क्लैडिंग दी गई है। और देख लेते हैं रियर प्रोफाइल से भी गाड़ी को।
ये रियर प्रोफाइल है गाड़ी की। रियर प्रोफाइल से बहुत ही बढ़िया लुक है गाड़ी का देखने में। रियर में आपको डिफॉगर, रियर वाइपर नहीं मिलेगा। बेस वेरिएंट गाड़ी है। और रियर में आपको हाई माउंट स्टॉप लैंप दिए गए हैं, साथ में स्पॉइलर दिया गया है। हाई माउंट स्टॉप लैंप के साथ स्पॉइलर मिलेगा। एस का मोनोग्राम क्रोम फिनिश के साथ दिया गया है। विटारा ब्रीजा की बैजिंग दी गई है क्रोम फिनिश के साथ। और चार पार्किंग सेंसर दिए गए हैं इसमें रियर में, जो कि आप देख रहे हैं। दो रिफ्लेक्टर मिलेंगे रियर बम्परों पे। और रियर प्रोफाइल से आपने देख लिया। ये दूसरी साइड की प्रोफाइल है गाड़ी की। फ्यूल टैंक कैपेसिटी इसमें अड़तालीस लीटर की दी गई है, अड़तालीस लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलेगी। और ये दूसरी साइड की प्रोफाइल देख रहे हैं आप। स्टील व्हील मिलते हैं आपको, व्हील कवर नहीं मिलेंगे आपको इसमें। व्हील कवर आपको we x आई गाड़ी में मिलते हैं। अगर आप we x आई गाड़ी लेते हैं तो व्हील कवर भी आपको मिलते हैं इसमें। तो ये बेस वेरिएंट है तो इसमें आपको व्हील कवर नहीं मिलेंगे। और इसका जो वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट है we x आई है, तो we x आई इसका वैल्यू फॉर मनी। यहाँ से आप पेट्रोल भरवा सकते हैं इसमें, जो कि आठ लाख पैंतीस हज़ार का है। We x I variant इसका आठ लाख पैंतीस हज़ार का है एक्स शोरूम प्राइस, जो कि वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट है। तो इसमें आपको काफ़ी सारे सेफ्टी फीचर्स इसमें दिए गए हैं, जो कि एक गाड़ी में होने भी चाहिए बी एस सिक्स में। और चलेंगे अब बैक डोर खोल लेते हैं, बूट स्पेस देख लेते हैं। तो इसमें आपको रियर पार्सल ट्रे नहीं मिलेगी। ये आपका स्पेयर व्हील है जो कि आपको सोलह इंचेस का ही दिया गया है, यानी पांचों टायर का जो साइज़ है सेम है, सेम साइज़ मिलेगा। तीन सौ अट्ठाईस लीटर का बूट स्पेस मिलता है आपको इसमें, तीन सौ अट्ठाईस लीटर का बूट स्पेस मिलेगा। और ये रियर सीटें सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट हैं, तो इसको फोल्ड भी कर सकते हैं आप, देखिए, और ज़्यादा बूट स्पेस आप बना सकते हैं। इसको फोल्ड करने के बाद और भी बढ़िया बूट स्पेस आपको देखिए मिल पाएगा। मैंने इसको फोल्ड कर दिया है रियर सीटों को, तो आप देख रहे हैं बहुत ही बढ़िया बूट स्पेस आपको इसमें मिल जाता है फोल्ड करने के बाद। चलेंगे अब रियर डोर के इंटीरियर में। तो इसमें आपको इनसाइड हैंडल क्रोम पे नहीं मिलेंगे, ना ही कॉटन फिनिश मिलेगी आपको इसमें। देखिए पावर विंडो दिया गया है इसमें, साथ में बोतल रखने का स्पेस, साथ में स्पीकर। और इसमें आपको रियर सीटें अब देखिए ब्लैक ही दी गई हैं, इसमें आपको हेड नहीं मिलेंगे रियर सीटों में।
तो रियर सीटों में आपको हेडरेस्ट नहीं दिए गए हैं, देख रहे हैं आप, बेस वेरिएंट है तो आपको हेडरेस्ट नहीं मिलेंगे। और ये वाला डोर भी पावर विंडो के साथ दिया गया है, बोतल रखने का स्पेस मिलेगा, साथ में स्पीकर, ग्रिप असिस्टेंट दिए गए हैं इसमें। लेफ्ट में कुछ स्पेस दिया गया है सामान कैरी करने के लिए। यहाँ पे भी ग्रिप असिस्टेंट दिया गया है। राइट साइड में कुछ सामान कैरी करने के लिए हुक दिया गया है। ये आपका रीडिंग लैंप जो कि सेंटर में दिया गया है। और फ्रंट सीटों के हेड आपको एडजस्टेबल दिए गए हैं, यानी फ्रंट सीटों में आपको हेडरेस्ट दिए गए हैं दोनों ही सीटों में, देख रहे हैं आप। और इसके जो वेरिएंट, सभी वेरिएंट का रिव्यू मैंने अपने चैनल पे किया हुआ है, तो इसके सभी वेरिएंट का रिव्यू आप देख सकते हैं हमारे चैनल पे। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। यहाँ पे आप बोतल रखने का स्पेस दिया गया है और साथ में ही लेग रूम बहुत बढ़िया है इसका। यहाँ पे कोई स्पेस नहीं मिलेगा सीट के पीछे मैगजीन वगैरह रखने के लिए। और जैसे कि मैं रियर पैसेंजर सीट पे बैठा हूँ तो मैं फ्रंट डैशबोर्ड की एक लुक दे देता हूँ, कैसा लगता है आपको फ्रंट डैशबोर्ड देखने में। ऑल ब्लैक दिया गया है फ्रंट डैशबोर्ड, देख रहे हैं आप। चलते हैं फ्रंट डोर के इंटीरियर में। तो फ्रंट डोर के इंटीरियर में आपको इनसाइड हैंडल क्रोम पे नहीं मिलेंगे आपको इसमें, देख ही रहे हैं आप, ना ही कॉटन फिनिश मिलेगी। और चारों डोर इसमें पावर विंडो दिए गए हैं ऑटो के साथ, लॉक अनलॉक, शीशों को लॉक कर सकते हैं। बोतल रखने का स्पेस दिया गया है, साथ में स्पीकर। ये ड्राइवर सीट देख रहे हैं जो कि ओनली बैक एडजस्ट दी गई है। ड्राइवर सीट हाइट एडजस्ट नहीं मिलेगी इसमें ड्राइवर सीट आपको। राइट साइड में आपको ए सी वेंट्स दिए गए हैं। और नीचे आते हैं तो हेडलाइट लेवलिंग के स्विचेस दिए गए हैं, राइट साइड में ही हेडलाइट लेवलिंग के स्विचेस मिलते हैं। और इसमें आपको साइड मिरर को आप इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल दिए गए हैं, इसमें फोल्डेबल नहीं मिलेंगे, तो इसमें ओनली एडजस्टेबल दिए गए हैं साइड मिरर, फोल्डेबल नहीं दिए गए हैं। मैं आपको एडजस्ट करके दिखा देता हूँ साइड मिरर, तो एडजस्ट कर सकते हैं आप साइड मिरर को ओनली, फोल्डेबल नहीं मिलते आपको इसमें। बात करेंगे अब स्टीयरिंग व्हील की, तो इसमें आपको S R S airbag दिया गया है, इसका मोनोग्राम क्रोम फिनिश के साथ, टिल्ट स्टीयरिंग दिया गया है इसमें, अपने हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं स्टीयरिंग व्हील को अप एंड डाउन। और इसमें आपको ऑडियो कंट्रोल्स नहीं मिलेंगे स्टीयरिंग व्हील पे। और राइट साइड में हेडलाइट के लेफ्ट में वाइपर के कंट्रोल्स दिए गए हैं।
बात करेंगे एम I D की, तो इसमें आपको कुछ वार्निंग लाइटें दी गई हैं और साथ में ही आपको इसमें आपको किलोमीटर बताएगा और फ्यूल शो करेगा। ये क्लॉक भी इसमें शो हो जाएगा, हीट हीट कोल्ड कंडीशन भी शो करेगा, देख रहे हैं आप। और साथ में ही आर पी एम मीटर भी इसमें दिया गया है। तो टेम्परेचर गेज नहीं दिया गया है इसमें, तो टेम्परेचर मीटर नहीं मिलेगा। और इसमें आपको दो ए सी वेंट्स दिए गए हैं और नीचे आते हैं तो आपको ये आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम दिया गया है, C D F M A M play कर सकते हैं इसमें। और नीचे आएंगे तो आपको ए सी दिया गया है। नीचे आएंगे तो आपको यू एस बी ऑक्स के ऑप्शन दिए गए हैं और ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट भी दिया गया है इसमें। बात करेंगे गियर लीवर की, फाइव फॉरवर्ड वन रिवर्स के साथ दिया गया है। Hand brake lever chrome finish के साथ, दो कप होल्डर रखने का स्पेस दिया गया है कंसोल पे ही। और ये S R S air bag और दिया गया है, को ड्राइवर साइड सिल्वर फिनिश दी गई है। और यहाँ पे आपको ग्लो बॉक्स दिया गया है, एक ही ग्लो बॉक्स मिलेगा, अपर में कोई डैशबोर्ड पे कोई स्पेस नहीं दिया गया है इसमें। ये वाला डोर भी आपको पावर विंडो दिया गया है, बोतल रखने का स्पेस मिलेगा और साथ में स्पीकर, चार स्पीकर मिलता है। और इसमें आपको फ्रंट में सनवाइज़र दिया गया है, फ्रंट में आपको सनवाइज़र दिया गया है, I R V M day night दिया गया है इसमें, को ड्राइवर साइड सनवाइज़र दिया गया है, साथ में ग्रिप असिस्टेंट। इंटीरियर आपने देख ही लिया। चलेंगे अब इंजन रूम में, हुड खोलने का ऑप्शन ड्राइवर साइड यहाँ पे लीवर दिया गया है। तो चलेंगे अब इंजन रूम में, आगे हम इंजन रूम में। ये इंजन रूम है इसका, जिसमें कि आपको हुड के इनसाइड ये कवर दिया गया है जो कि इंजन की वाइब्रेशन को कंट्रोल करता है। ए बी एस इसका यहाँ पे दिया गया है, एंटी लॉक ब्रेक सिस्टम। और बैटरी फ्यूज़ बॉक्स देख रहे हैं आप। और इसमें आपको चौदह सौ बासठ सी सी का इंजन दिया गया है, one point five litre engine मिलेगा आपको, फोर सिलेंडर इंजन दिया गया है इसमें। बात करेंगे पावर की, तो एक सौ तीन बी एच पी की पावर मिलेगी आपको छः हज़ार आर पी एम पे। अगर हम टॉर्क की बात करते हैं, एक सौ अड़तीस एन एम की टॉर्क मिलेगी चार हज़ार चार सौ आर पी एम पे। सो फ्रेंड्स, ये था review Maruti Suzuki Vitara Brezza का, L X I base variant का रिव्यू आपने देखा, बी एस सिक्स में जो लॉन्च हो चुकी है, तो अपग्रेडेड गाड़ी है, इसी का रिव्यू आपने देखा। ये रिव्यू अगर आपको अच्छा लगा हो जरूर लाइक कीजिए इस वीडियो को, और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे। इस वीडियो अगर फेसबुक पर देख रहे हैं ज़रूर फॉलो करें। तब तक के लिए सीट बेल्ट पहनिए, हेलमेट पहनिए, सुरक्षित चलिए। धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।